दोस्तो इस सवाल के साथ जिसका नाम जहन में आता है वो है एलीजा बेथ बात होरी दव ब्लेट कॉंटेस नाम तो सुना और पढ़ा ही होगा दोस्तो इसका खून से इतना लगाव था कि बस उसे हर वक्त अपने दिन चरिया में खून ही खून चाहिए था हलो दोस्तों मैं हुसंदीप आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल ग्यान बुलेटीन तो चलिए दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसे महरानी के बारे में बताएंगे जो कुरूरता की सारी हदे पार कर गई थी तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते है दोस्तों एलिजा वेथ वात होरी का जर्म साथ अगस्त 1560 में हंगरी में एक बहुत ही बड़े राज की परिवार में हुआ था दोस्तों कहा जाता है कि उसने अपने जिंदगी में बहुत ही कम उम्र में अपने परिवारों से कुरूरता का पालन करना सीख लिया था जब उसने हंगरी का सासन भार 1590 से लेकर 1606 के बीच में समहला उसके दवरान उसने करीबन 650 से लेकर 700 तक जवान कुमारी लड़कियों का बहुत ही बहरमी से खुन कर चुकी थी दोस्तो वो सिर्फ उसके खुन से नहा कर मरते दम तक जवान और गठिली खुबसूरत बन कर रहना चाहती थी दोस्तो उसे यह लगता था कि कुमारी और जवान लड़कियों की खुन से नहाने से और उस खुन के पान करने से वो हर दिन हरी भरी रहेगी दोस्तो कहा जाता है कि वो उन लड़कियों को मारने का भी कुरूर से कुरूर तकरीव निकाली थी किसी को पीट पीट कर मारना किसी के सरीर से मांस नोच कर निकालना किसी को गर्म लोहे से दाक कर जला कर फिर उसे बरफिले पानी में फेक कर मारने के लिए छोड़ देती थी दोस्तो अंगों को काटना और सुई घोप कर अहसानिय दर्द देना जैसे उसके लिए एक गुड़े गुड़ियों का खेल था और वो इससे बहुत खुस होती थी दोस्तो ये भी उलेक है कि उसके रोज नहाने के लिए एक लड़की की गर्दन काट कर उसके नहाने के टैप के उपर लटका दिया जाता था और वो उस खुन से नहाती थी दोस्तो फिर एक दिन उसके इस दरिंदगी के बारे में उसके राज के लोगों को पता चला और उसे उसके कैस्टल में नजर बंद करके आखरी दम तक रखा गया दोस्तो अब कुछ इतिहासकार यह भी कहते हैं कि कॉंटेंस बातहोरी खुद एक मानसिक रोगी थी उसकी सारी खाजाने और पावर को हतियाने के चकर में उसके कुछ अपनों ने ही उसे कैदी बना लिया और लोगों के मन में उसकी ऐसी चबी बना दी दोस्तो अब सच्चाई क्या है एलिजाबेत बातहोरी और उसके आज पास के लोग ही जाने मगर आज जो भी लेखा जोखा सामने आया है उसके बारे में वो रोंग्ते खड़े कर देने वाला इसमें कोई दो राए नहीं है तो ये थी दोस्तो एलिजाबेत बातहोरी दबलेट कांटेस के बारे में जो दुनिया की सबसे खतरनाक महरानी माने जाती थी दोस्तो अधी आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप हमें कॉमेंट कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तो चैनल सबस्क्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा क्योंकि इसी तरह का वीडियो इस चैनल पर हम लाते रहते हैं धन्यवा दोस्तो जैहिंद